हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि PEN number यानी कि permanent education number kya hota hai और इसका क्या यूज़ है। देखिए फ्रेंड्स, आजकल जो नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने किसी विद्यालय में नए में प्रवेश लिया है तो उनसे उनका PEN number पूछा जा रहा है ताकि उनकी udise की जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो सके। क्योंकि फ्रेंड्स, अगर बच्चे अपना PEN number पूर्व के विद्यालय से ला करके नहीं देंगे, जो कि permanent education number कहलाता है, तो उनकी udise की जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट नहीं होगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले हमको जाना होगा गूगल सर्च में। गूगल सर्च में जाने के बाद आप इसमें udisepluse करके सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन होकर के आ जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जो फर्स्ट पेज है ये udisepluse, ये ऑफिशियल वेबसाइट का है, इस पर आप क्लिक करिए तो आपके सामने इस तरीके से एक पेज ओपन होगा। तो इसको देखो, मैं जूम करके ये दिखा देती हूँ। लिखा हुआ है ना ये state, select state to login. तो आप जिस भी राज्य के हो आप उस पर जाइए। जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश की हूँ तो मैंने उत्तर प्रदेश पर क्लिक कर दिया। उसके बाद आप गो पर जा कर के क्लिक कर दीजिए। देखिए, गो पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का ये पेज ओपन हो जाएगा। देखो, मैं जूम करके दिखा देती हूँ। इसमें आपको जो विद्यालय की यूज़र आईडी है और पासवर्ड डालना होगा और कैप्चा जो भी दिया गया सामने ये, इसको लिखने के बाद लॉगिन करना है। तो फ्रेंड्स, आपको मैं एक बात क्लियर करना चाहती हूँ कि जो यूज़र आईडी है वो विद्यालय के जो टीचर हैं वो खुद ही इसमें अपने विद्यालय की यूज़र आईडी डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गोपनीय होता है और इसमें आपको अपनी कोई भी ईमेल आईडी नहीं डालनी है। इसको मैं आपको फिर से बताती हूँ कि इसमें सिर्फ विद्यालय की यूज़र आईडी और पासवर्ड ही डलेगा। और ये जो PEN number होता है ये केवल आपको, जैसे मान लीजिए आपने टेंथ में मतलब पास परीक्षा कर ली और किसी नए विद्यालय में इलेवेंथ में एडमिशन लिया है, तो पूर्व के विद्यालय में जाएंगे, वो यूज़र आईडी और पासवर्ड अपना इसमें डालेंगे और लॉगिन कर जाएंगे। तब आपको देख करके वो आपका permanent education number बताएंगे। तो देखिए, चलिए मैं इसको लॉगिन करती हूँ। सबसे पहले इसमें यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके फिर लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से एक पेज ओपन होकर के आ जाएगा। तो देखिए, इसमें ये लिखा हुआ है ये 2023-24 और 2022-23। तो आप क्या करिए, इसमें 2023-24 में जाइए।
और उसके बाद आपके सामने इस तरीके से एक पेज ओपन होकर के आ जाएगा आपके विद्यालय का। और इसमें देखिए मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। देखिए सबसे पहले देखिए इसमें सिक्स से इंटर तक के दिए हुए हैं इसमें सारे क्लासेस, कितने बच्चे किस क्लास में पढ़ते हैं, कितनी संख्या है। और देखिए मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। अब देखिए आपके सामने एक ऑप्शन लिखा हुआ है ये प्रोग्रेशन एक्टिविटी, आप इस पर जाइए, न्यू करके जो लिखा हुआ है ये, इस पर जैसे ही आप ये क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। इसमें देखिए नीचे लिखा हुआ है ये drop box inactive student list. तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके विद्यालय वालों ने आपकी टीसी काटने के बाद और उसको ऑनलाइन उसको अपलोड कर दिया है आपका डेटा में, आपका नाम डिलीट कर दिया है, तो आपको ये ड्रॉप बॉक्स में ही मिलेगा। तो देखिए जब हम ड्रॉप बॉक्स पर जाएंगे तो देखिए उसके पश्चात आपके सामने फ्रेंड्स इस तरीके से ये एक पेज ओपन हो गया है और इसमें उन सभी स्टूडेंट्स के नाम दिए गए हैं जिनकी टीसी कट गई है और उनका जो डेटा है वो ऑनलाइन अपलोड कर दिया गया है। तभी आपको इनका permanent education number मिलेगा। मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ। तो इसमें सभी क्लासेस के जो स्टूडेंट्स होंगे उनका इसमें permanent education number दिया गया होगा। देखिए जूम करके आपको क्लियर दिख रहा होगा ये। देखिए आपके सामने ये लिखा हुआ है ना, permanent education number, student name, father's name, mother's name, previous class. तो जैसे देखिए ये फर्स्ट लाइन दी हुई है, इसमें किसी बच्ची का नाम दिया हुआ है जैसे, और उसके आगे लिखा हो क्लास ये टेंथ, तो यानी इसने टेंथ पास की, उसकी टीसी कट गई और इसने इलेवेंथ में ये कहीं एडमिशन ले लिया। तो इसका permanent education number देखिए यहाँ पर ये दिया हुआ है, ये यही permanent education number है, PEN number है, जो बच्चे को अपने नए विद्यालय में जा कर के देना है। और फ्रेंड्स ये permanent education number देना अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आगे जो ये अपार का जो प्रक्रिया चलेगी अपार आईडी की, वो बिना इसके कंप्लीट नहीं हो सकती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।